श्री राधे बसते हैं। कहते हैं कि जो वृंदावन में शरीर को त्यागता है तो उन्हें अगला जन्म श्री वृंदावन में ही होता है। और अगर कोई मन में सोच ले, संकल्प कर ले कि हम वृंदावन जाएंगे और यदि रास्ते में ही मर जाए तो भी उसका अगला जन्म वृंदावन में ही होगा। केवल संकल्प मात्र से उसका जन्म श्री धाम में होता है। प्रसंग एक, ऐसा ही एक प्रसंग श्री धाम वृंदावन की तीन मित्र थे जो युवावस्था में थे। तीनों बंग देश के थे। तीनों में बड़ी गहरी मित्रता थी। तीनों में से एक बहुत संपन्न परिवार का था, पर उसका मन श्री धाम वृंदावन में अटका था। एक बार संकल्प किया कि हम श्री धाम ही जाएंगे और माता पिता के सामने इच्छा रखी कि आगे का जीवन हम वहीं बिताएंगे, वहीं पर भजन करेंगे। पर जब वो नहीं माना तो उसके माता पिता ने कहा कि ठीक है बेटा, जब तुम वृंदावन पहुंचोगे तो प्रतिदिन तुम्हें एक पाव चावल मिल जाएंगे, जिसे तुम पाकर खा लेना और भजन करना। जब उसके दो मित्रों ने सुना तो वे बोले कि अगर तुम जाओगे तो हम भी तुम्हारे साथ वृंदावन जाएंगे। तो वो मित्र बोला कि ठीक है, परंतु तुम लोग क्या खाओगे? मेरे पिता ने तो ऐसी व्यवस्था कर दी है कि मुझे प्रतिदिन एक पाव चावल मिलेगा, पर उससे हम तीनों नहीं खा पाएंगे। तो उनमें से पहला मित्र बोला कि तुम जो चावल बनाओगे उससे जो मांड निकलेगा मैं उससे जीवन पायपन कर लूँगा। दूसरे मित्र ने कहा कि तुम जब चावल धोगे तो उससे जो पानी निकलेगा तो उसे ही मैं पी लूँगा। ऐसे ही उन दोनों की वृंदावन के प्रति उत्कृष्टता थी। उन्हें अपने खाने पीने रहने की कोई चिंता नहीं है। तो जब ऐसी इच्छा हो तो समझ जाना कि साक्षात राधा रानी जी की कृपा है। तीनों अभी किशोर अवस्था में थे। तीनों वृंदावन जाने लगे तो मार्ग में बड़ा परिश्रम करना पड़ा और भूख प्यास से तीनों की मृत्यु हो गई और वृंदावन नहीं पहुंच पाए। अब जब बहुत दिन हो गए, तीनों की कोई खबर नहीं पहुंची तो घर वालों को बड़ी चिंता हुई कि उन तीनों में से किसी की भी खबर नहीं मिली। तो उन लड़कों के पिता ढूंढते ढूंढते वृंदावन आए, पर उनका कोई पता नहीं चला क्योंकि तीनों रास्ते में ही मर चुके थे। तो किसी ने बताया कि आप ब्रजमोहन दास जी के पास जाओ, वे बड़े सिद्ध संत हैं।
उनके पिता ब्रज मोहन दास जी के पास पहुँचे और बोले कि महाराज, हमारे पुत्र कुछ समय पहले वृंदावन के लिए घर से निकले थे, पर अब तो उनकी कोई खबर नहीं है, ना वृंदावन में ही किसी को पता है। तो कुछ देर तक ब्रजमोहन दास जी चुप रहे और बोले कि आपके तीनों बेटे यमुना जी के तट पर परिक्रमा मार्ग में वृक्ष बनकर तपस्या कर रहे हैं। वैराग्य के अनुरूप उन तीनों को नया जन्म वृंदावन में मिला है। जब वे श्री धाम वृंदावन में आ रहे थे तभी रास्ते में ही उनकी मृत्यु हो गई थी। और जो वृंदावन का संकल्प कर लेता है उसका अगला जन्म चाहे पशु के रूप या पक्षी के या वृक्ष के रूप में वृंदावन में होता है। तो आपके तीनों बेटों यमुना के किनारे वृक्ष है, वहाँ परिक्रमा मार्ग में है। और ये भी बता दिया कि कौन सा जिस किसका बेटा है। बोले कि जिसने ये कहा था कि मैं चावल खाकर रहूँगा वो बबूल का पेड़ है। जिसने ये कहा था कि मैं चावल का मांड ही पी लूँगा वह बेर का वृक्ष है। जिसने ये कहा था कि चावल के धोने के बाद जो पानी बचेगा उसे ही पी लूँगा तो वो बालक अश्वत्थ का वृक्ष है। उन तीनों को ही वृंदावन में जन्म मिल गया है। उन तीनों का उद्देश्य अभी भी चल रहा है, वो अभी भी तप कर रहे हैं, पर उनके पिता को यकीन नहीं हुआ। तो ब्रजमोहन जी उनको यमुना के किनारे ले गए और कहा कि देखो, ये बबूल का वृक्ष है, ये बेर का और ये अश्वत्थ का। पर उन लोगों के दिल में संकल्प की कभी थी तो उनको संत की बातों पर यकीन नहीं किया, पर मुंह से कुछ नहीं बोले और उसी रात को वृंदावन में ही सो गए। जब रात में सोए तब तीनों के तीनों वृक्ष बने बेटे सपने में आए और कहा कि पिताजी, जो सुरमा कुंज के संत है, श्री ब्रजमोहन दास जी है, वह बड़े महापुरुष है, उनकी दिव्य दृष्टि है, उनकी बातों पर संदेह नहीं करना, वे झूठ नहीं बोलते हैं। और ये राधा जी की कृपा है कि हम तीनों वृंदावन में तप कर रहे हैं। तो अब तीनों को विश्वास हो गया और ब्रजमोहन दास जी के क्षमा मांगने लगे कि आप हमें माफ़ कर दो, हमें आपकी बात पर संदेह हो गया था। सपने की पूरी बात बता दी। तो ब्रजमोहन दास जी ने कहा कि इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। तीनों बड़े प्रसन्न मन से अपने घर चले गए। प्रसंग बीजो।
एक संत ब्रजमोहन दास जी के पास आया करते थे। श्री राम हरिदास जी उन्हें पूछा कि बाबा, लोगों के मुंह से हमेशा सुनते आए कि वृंदावन के वृक्ष को मर्म ना माने, ना जाने, कोई डाल डाल और पात पात से राधे राधे होए। तो महाराज, क्या वास्तव में ये बात सत्य है कि वृंदावन का हर वृक्ष राधा राधा नाम गाता है? तो ब्रजमोहन दास जी ने कहा, क्या तुम ये सुनना या अनुभव करना चाहते हो? तो श्री राम हरिदास जी ने कहा कि बाबा, कौन नहीं चाहेगा कि साक्षात अनुभव कर ले और दर्शन भी हो जाए, आपकी कृपा हो जाए तो हमें तो एक साथ तीनों मिल जाएंगे। तो ब्रजमोहन दास जी ने दिव्य दृष्टि प्रदान कर दी और कहा कि मन में संकल्प करो और देखो, और सामने तमाल का वृक्ष खड़ा है, उसे देखो। तो राम हरिदास जी ने अपने नेत्र खोले तो क्या देखते हैं कि उस तमाल के वृक्ष के हर पत्ते पर सुनहरे अक्षरों से राधे राधे लिखा है। उस वृक्ष पर लाखों तो पत्ते हैं, जहाँ जिस पत्ते पर नजर जाती है उस पत्ते पर राधे राधे लिखा है। और जब पत्ते हिलते तो राधे राधे की ध्वनि हर पत्ते स्व निकल रहे हैं। तो आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। ब्रजमोहन दास जी के चरणों में गिर पड़े और कहा कि बाबा, आपकी और राधा जी की कृपा से मैंने वृंदावन के वृक्ष का मर्म जान लिया। इसको कोई नहीं जान सकता कि वृंदावन के वृक्ष क्या है, ये हम अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकते, ये तो केवल संत ही बता सकता है। हम साधारण दृष्टि से देखते हैं जहाँ पर हर डाल, क्योंकि संत को वो वृंदावन दिखता है जो साक्षात गोलोक धाम का खंड है। हमें साधारण वृंदावन दिखता है क्योंकि हमारी दृष्टि माया की है, हम संसार के विषयों में डूबे हुए हैं। जब किसी संत की कृपा होती है तभी वे किसी विरले भक्त हो व दृष्टि दृष्टि देते हैं, दिव्य दृष्टि देते हैं, जिससे हम उस दिव्य वृंदावन को देख रख सकते हैं और अनुभव कर सकते हैं कि ब्रज का हर पत्ता
और हर डाल राधा रानी जी के गुणों का बखान करता है। राधे रानी की जय।